हेलो वीवर्स, आज हम सीखेंगे dashmalav ka bhag और यह इस श्रृंखला का दूसरा भाग है। तो शुरू करते हैं। आज हमने जो भाग करने के लिए संख्या ली वह है तेरह दशमलव छः और इसमें हम भाग देंगे दशमलव चार से। तो चूंकि हमें तेरह दशमलव छः में भाग देना है तो इसलिए हम तेरह दशमलव छः को वैसे ही लिख देते हैं। और चूंकि भाग के बाद हमारी संख्या है दशमलव चार, तो इसको हम क्या करते हैं, बट्टे के रूप में भी दशमलव चार को लिख सकते हैं। अब हमें क्या करना है कि यहाँ दशमलव के बाद एक अंक है और यहाँ भी दशमलव के बाद एक अंक है, तो इसलिए हम क्या करेंगे, इसमें गुणा करेंगे। क्योंकि दशमलव के बाद एक अंक है तो यहाँ हम दस से गुणा करेंगे ऊपर भी, और चूंकि जब हम दस से ऊपर गुणा करेंगे तो नीचे भी हम दस से ही गुणा करेंगे ताकि संख्या के मान में परिवर्तन ना हो। और चूंकि हम यहाँ दस से गुणा इसलिए करते हैं ताकि इसके दशमलव को हटाया जा सके, तो ठीक वैसे ही हम यहाँ गुणा कर देते हैं ऊपर से दस से और नीचे भी दस से। इसके बाद हम क्या करेंगे, क्योंकि हमारा एक जीरो है और यहाँ हमारा दशमलव के बाद एक अंक है, तो इस दशमलव को यहाँ से जब यहाँ हटाएंगे तो ये जीरो ख़त्म हो जाएगा, यानी कि ऊपर हो गया हमारा एक सौ छत्तीस और ये जीरो जब हट गया तो यहाँ हो जाएगा गुणे में एक। अब हम क्या करेंगे, नीचे वाले चार से दशमलव को हटाएंगे, तो यहाँ जब दशमलव को हटाएंगे तो यहाँ लिख देते हैं चार, और चूँकि जब दशमलव को हटा रहे हैं तो ये हमारा एक जीरो भी ख़त्म हो जाएगा, तो अब हम बटे में लिख देंगे एक। इसके बाद हम क्या करेंगे कि नीचे ऊपर वाले एक सौ छत्तीस में नीचे वाले चार से भाग देंगे। जब एक सौ छत्तीस में चार से भाग देंगे तो यहाँ आएगा चार तिहाई बारह और चार चौके सोलह, यानी कि चौंतीस, और नीचे आएगा एक। तो यहाँ हम ऊपर चौंतीस लिख देते हैं और बट्टे में हमारा एक है तो एक उतार देते हैं। इसके बाद ये गुणा का चिन्ह है तो यहाँ हम गुणा का चिन्ह दे देंगे, और चूंकि यहाँ एक है और नीचे भी एक है तो एक बटा एक लिख देंगे। <coughs> सॉरी।
एक बट्टे एक लिख देंगे। अब हम क्या करेंगे, जब चौंतीस में एक से गुणा करेंगे तो हमारा आएगा चौंतीस और एक में जब एक से गुणा करेंगे तो यहाँ आएगा एक। तो इसलिए हम केवल क्या करते हैं, चौंतीस में एक से गुणा करके यहाँ पे चौंतीस लिख देते हैं और नीचे वाले एक से एक को गुणा नहीं करेंगे। क्यों? क्योंकि एक से एक गुणा करेंगे तो एक ही आएगा और इस एक का कोई मतलब नहीं होता है बट्टे में, तो इसलिए हम केवल एक ही लिखते हैं। तो इस प्रकार तेरह दशमलव छः में दशमलव चार से भाग देने के बाद हमारा उत्तर क्या आया? चौंतीस। आइए एक और उदाहरण से इसको स्पष्ट रूप से समझने की कोशिश करते हैं। अब हमने जो संख्या ली वह है पाँच दशमलव दो पाँच और इसमें हम भाग देंगे एक दशमलव पाँच से। जैसा कि मैंने पहले ही बताया कि पहली संख्या को हम वैसे ही उतार देंगे और चूंकि भाग के बाद क्या है हमारा एक दशमलव पाँच, तो इसको हम जो है बट्टे के रूप में भी लिख सकते हैं। क्योंकि भाग है तो भाग के लिए यहाँ बट्टा और एक दशमलव पाँच को यहाँ हम नीचे वैसे ही उतार देते हैं, बिल्कुल इस प्रकार। अब हमें क्या करना है कि देखना है कि दशमलव के बाद ऊपर कितना अंक है। यहाँ दशमलव के बाद दो अंक है और यहाँ दशमलव के बाद एक अंक है। तो सबसे ज़्यादा दशमलव के बाद यहाँ दो अंक है, तो हम क्या करेंगे, यहाँ गुणा देंगे और दशमलव के लिए यहाँ हम एक लिखते हैं और दशमलव के बाद चूंकि दो अंक है तो यहाँ हम दो जीरो लगा के यानी कि सौ से गुणा करेंगे। अब चूंकि हम यहाँ ऊपर जो है सौ से गुणा कर रहे हैं तो हम नीचे भी सौ से ही गुणा करेंगे, ताकि ऊपर सौ और नीचे सौ से जब गुणा करेंगे तो संख्या के मान में परिवर्तन नहीं होगा। इसके बाद हमें क्या करना है कि चूंकि हम यहाँ जब गुणा कर रहे हैं, चूंकि हमारा दो जीरो है और यहाँ एक दशमलव है, तो इस जब दो जीरो को हटाएंगे तो ये दशमलव हमारा यहाँ से हटके दो अंक इधर चला जाएगा, तो ये संख्या हो जाएगी अब कितनी, पाँच सौ पच्चीस। अब यहाँ अगर दशमलव लिखते हैं तो इसका कोई मतलब नहीं होता है, तो बिल्कुल हम यहाँ से दशमलव हटा ही देते हैं और संख्या हमारी लिख देते हैं पाँच सौ पच्चीस। और इसके बाद चूंकि हमने यहाँ गुणा का चिन्ह है तो इस गुणे के चिन्ह को यहाँ लिख देंगे, और चूंकि ये दो जीरो हमारा हट गया दशमलव को हटाने की वजह से, तो यहाँ कितना बच गया, एक।
इसके बाद हम नीचे वाली संख्या को देखते हैं। यहाँ हमारी संख्या है पंद्रह और पंद्रह से क्या करना है हमें, इस दशमलव को हटाना है और यहाँ जो है चूँकि दशमलव के बाद एक अंक है तो एक जीरो हट जाएगा और ये दशमलव हमारा यहाँ चला आएगा, यानी कि अब यह संख्या हो जाएगी पंद्रह। तो यहाँ हमने पंद्रह लिख दिया और चूँकि यहाँ जो है हमने एक जीरो को हटाया था दशमलव को हटाने के लिए, लेकिन हमारा दस अभी भी बचा हुआ है तो इस दस को हम यहाँ लिख देते हैं। इसके बाद हम क्या करते हैं कि ऊपर जो हमारा 525 है इससे 15 से भाग देते हैं। जब 525 में 15 से भाग देंगे तो ऊपर आएगा 35 और नीचे हो जाएगा हमारा एक। तो जो कि पैंतीस हुआ तो इस पैंतीस को हम यहाँ लिख देते हैं और यहाँ उसके बाद बट्टे में हमारा बच गया एक, तो बट्टे में एक लिख देते हैं। और ये संख्या चूंकि हमारी गुणे के रूप में है तो इसको वैसे ही गुणे के रूप में एक बटा दस लिख लेते हैं। अब हम क्या करते हैं, क्योंकि ऊपर हमारा है पैंतीस गुणा एक, तो जब पैंतीस में एक से गुणा करेंगे तो पैंतीस एकम पैंतीस, तो यहाँ हम पैंतीस लिख देते हैं। इसके बाद हमारा है बट्टा, तो इस बट्टे को यहाँ नीचे लिख देते हैं। अब यहाँ नीचे हर में हमारा एक है और गुणा दस है, तो जब एक में दस से गुणा करेंगे तो यह हो जाएगा दस, तो यहाँ हो गया पैंतीस बटा दस। चूँकि ये हमारा dashmalav ka bhag था तो उत्तर भी हमारा दशमलव में ही आएगा। तो अब हम क्या करेंगे, चूँकि यहाँ दस है तो यहाँ हम पैंतीस लिख के और एक अंक इकाई से गिनते, चूँकि एक जीरो है तो इकाई से एक अंक के बाद यहाँ दशमलव लगा देंगे, यानी कि तीन दशमलव पाँच। तो ये हमारा उत्तर हो जाएगा तीन दशमलव पाँच। तो इस प्रकार जो हमारा सवाल था कि पाँच दशमलव दो पाँच भागा एक दशमलव पाँच, तो इसका उत्तर क्या आया, तीन दशमलव पाँच। तो आशा करता हूँ भाग का एक कॉन्सेप्ट आपको समझ में आया हो। अगर अच्छा लगा हो तो आप लाइक शेयर करना ना भूलें और बाकी ये अभ्यास प्रश्न है, इसका उत्तर आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें। वीडियो देखने धन्यवाद। मिलते हैं ऐसे ही ज्ञानवर्धक अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।